सो गाइस, जो आप ये money plant देख रहे हो ये काफ़ी ज़्यादा ग्रीन और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और हम सभी चाहते हैं कि हमारा money plant भी इसी तरह का रहे पूरे साल। तो इस वीडियो में आज मैं आपको यही बातें बताने वाला हूँ। सबसे पहले शुरू करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के साथ, जो कि है मॉस स्टिक। तो जब भी आप money plant लगाएं, आप money plant को मॉस स्टिक के साथ ही लगाएं। अगर आप मॉस स्टिक के बिना money plant को लगा देते हैं तो money plant कभी भी आपका हरा भरा और घना नहीं बन सकता, क्योंकि क्या होता है, money plant में एरियल रूट्स निकलती हैं और वो एरियल रूट्स इस मॉस स्टिक के अंदर चली जाती हैं और इस मॉस स्टिक के अंदर से वाटरिंग लेती रहती हैं। यानी कि हम जब पानी देते हैं गमले में तो हमें इस मॉस स्टिक के अंदर पानी देना होता है और इस मॉस स्टिक के अंदर काफ़ी समय तक पानी स्टोर रहता है। और जब भी money plant को पानी की ज़रूरत पड़ती है तो जो ये एरियल रूट्स हैं ये इस मॉस स्टिक के अंदर से पानी ले लेती हैं। कई बार क्या होता है कि तेज़ गर्मी की वजह से जो गमले की मिट्टी होती है या फिर अगर हमने money plant ज़मीन में लगाया है तो मिट्टी सूख जाती है और मिट्टी के सूखने की वजह से हमारा money plant भी सूखने लगता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि हमेशा money plant को मॉस स्टिक के साथ ही लगाया जाए। ये मॉस स्टिक बड़ी आसानी से आपको नर्सरीज पे मिल जाती है, ऑनलाइन भी मिल जाती है, लेकिन आपको सस्ती ये जो है वो नर्सरी पे मिल जाएगी और पचास से लेके सौ रुपये तक की आपको ईजिली मिल जाएगी। आप थोड़ी सी बार्गेनिंग भी कर सकते हो इसको लेते वक्त। अब बात करते हैं एक और बहुत ज़रूरी चीज़ के बारे में। तो जो प्लांट के ऊपर लगी हुई ये सूखी पत्तियां होती हैं और जो सूखी ब्रांचेज होती हैं वो हमें टाइम टू टाइम रिमूव करते रहना चाहिए, क्योंकि क्या होता है अगर ये सूखी पत्ती प्लांट के ऊपर लगी रहेगी तो ये उसी जगह पे डिकम्पोज होना स्टार्ट कर देगी और जब ये डिकम्पोज होती है लीव्स तो उस जगह कुछ बैक्टीरिया और फंगस जमा हो जाते हैं, जिससे कि प्लांट के बाकी पार्ट्स भी खराब होना स्टार्ट हो जाते हैं और सूखी पत्तियों से प्लांट हमारा दिखने में भी बेकार लगता है। तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है हमारा प्लांट हेल्दी बना रहे और हरा भरा दिखता रहे, तो हमें ये सूखी हुई पत्तियाँ और जो सूखी हुई ब्रांचेज होती हैं वो प्लांट के ऊपर से टाइम टू टाइम रिमूव कर देना चाहिए। तो money plant को हरा और घना बनाए रखने के लिए हमें वाटरिंग का भी ध्यान रखना होता है, यानी कि हमें पानी सिर्फ मिट्टी में नहीं देना होता, हमें पत्तियों के ऊपर भी पानी का स्प्रे करना होता है। तो आप पानी का स्प्रे नॉर्मली पाइप से भी कर सकते हैं या फिर आप ऐसा स्प्रे बॉटल का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, पत्तियों के ऊपर जितनी भी डस्ट होगी वो सभी साफ हो जाएगी और पत्तियां हमारी काफ़ी ग्रीन लगने लगेंगी और पौधा भी हमारा हरा भरा लगेगा। इसी के साथ साथ money plant में एरियल रूट्स होती हैं, तो जब हम पत्तियों के ऊपर पानी डालेंगे तो वो एरियल रूट्स भी पानी लेती रहेंगी और जब भी पौधे को ज़रूरत होगी पौधा वहीं से पानी ले लेगा और हरा भरा रहेगा और पौधा सूखेगा भी नहीं। और क्या होगा, जब आप पौधे की पत्तियों के ऊपर पानी डालते हो तो पत्तियों का साइज भी थोड़ा सा बड़ा होने लगता है और जो पोर्स होते हैं लीव्स के वो भी खुल जाते हैं, तो ठीक तरीके से जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है वो भी चलता रहता है।
तो money plant एक बेल वाला पौधा है, यानी कि ये बिल्कुल सीधा बढ़ता रहता है, इसमें से ब्रांचेस और सब ब्रांचेस बहुत जल्दी नहीं निकलती। तो अगर हमें money plant को घना करना है तो इसकी हमें कटिंग करनी ही होगी और कटिंग हम चार से पाँच महीने में कर सकते हैं। और जब भी आप कटिंग करें आप एक चीज़ का ध्यान रखें, थोड़ी लंबी कटिंग लें, कम से कम भी दस से पंद्रह इंच की, ताकि आप उस कटिंग को दोबारा ग्रो कर सकें। अगर आप काफ़ी छोटी कटिंग लोगे तो वो किसी भी काम की नहीं होगी, आपको उसको फेंकना ही पड़ेगा। तो आप ये देख सकते हो मैंने काफ़ी लंबी कटिंग ली है और इसको मैं ग्रो कर सकता हूँ फ्यूचर में। तो अब जिस एरिया से मैंने इस प्लांट को काटा है यहाँ से फ्यूचर में दो से तीन सब ब्रांचेस ज़रूर निकलेंगी और उससे हमारा पौधा घना होता रहेगा। और जब वो दो से तीन ब्रांचेस बड़ी हो जाएं जो इसमें से निकलेंगी बाद में, आप उनको भी आगे से कट कर सकते हो। तो इसको हम बोलते हैं टॉप पिंचिंग प्लांट की। इससे क्या होता है, प्लांट बहुत जल्दी बढ़ता है और वो हमारा घना भी बन जाता है। तो ये चीज़ आपको money plant को लगाते वक्त ध्यान रखनी होती है। तो अब बात करते हैं फर्टिलाइजर्स के बारे में। सबसे पहली चीज़ जो है वो है Vermicompost. जब भी आप money plant को मिट्टी में लगाते हैं तो आपको मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट ज़रूर मिलानी होती है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट में आपको कॉम्बिनेशन बनाना होता है, यानी fifty percent normal garden soil और फिफ्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट। तो इस तरीके का दिखता है ये प्योर वर्मी कंपोस्ट। तो ये मेरे को फोर्टी रुपीज़ के जी पड़ा था। अगर आपको भी लेना है तो मैं सेलर का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से इसको ले सकते हो, या फिर आपको अगर कहीं और से मिल रहा है तो आप वहां से भी ले सकते हो। लेकिन वर्मी कंपोस्ट काफ़ी अच्छा रहता है, ये आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। एक और फर्टिलाइज़र जो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है ये है सीवीड जेल। जो ये सीवीड जेल होता है ये बनता है समुद्री घास के एक्सट्रैक्ट से, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र होता है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। ये वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइज़र है, ये जेल की फॉर्म में होता है, तो इसको यूज़ करना भी काफ़ी आसान है। आप वन लीटर पानी में आधे से आधा चम्मच ये जेल मिला सकते हो और उसके बाद आप इस पानी को यूज़ कर सकते हो। इसके जो बेनिफिट्स हैं आप गूगल पे जाके पढ़ सकते हो और इसको कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना होता है वो भी पैकेट के ऊपर ही लिखा होता है। तो ये पर्सनली जो ये चीज़ है ये मैं यूज़ करता हूँ। तो अगर आपको ये चीज़ भी चाहिए सीवीड जेल, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, वहाँ से जाके आप इस चीज़ को भी चेकआउट कर सकते हो और अगर पसंद आती है तो आप ये चीज़ ले सकते हो। वैसे तो money plant के ऊपर जल्दी कीड़े अटैक नहीं करते, जैसे कि मिलीबग्स हो गए, एफिड्स हो गए, ये money plant के ऊपर अटैक नहीं करते। लेकिन अगर फिर भी आपको कभी लगे कि money plant के ऊपर पेस्ट लग रहे हैं तो आप नीम ऑयल का यूज़ कर सकते हो। और नीम ऑयल आपको हमेशा कोल्ड प्रेस्ड नीम ऑयल ही यूज़ करना है। वो क्यों, वो अभी आपको दिख ही जाएगा, क्योंकि जो कोल्ड प्रेस्ड नीम ऑयल होता है वो पानी में डालते ही साथ डिजॉल्व हो जाता है और जो नॉर्मल नीम ऑयल होता है वो पानी में डिजॉल्व नहीं हो पाता। तो आप ये देख सकते हो जो नीम ऑयल है पानी में डिजॉल्व हो गया है और एक लीटर पानी में आपको ये एक टेबल स्पून आप नीम ऑयल के मिला सकते हो। और इस नीम ऑयल को आप हर महीने अपने प्लांट के ऊपर अगर डालते रहोगे तो आपके money plant के ऊपर कभी भी कोई भी किसी तरह का कीड़ा नहीं लगेगा, फंगस और बैक्टीरिया भी इस प्लांट के ऊपर नहीं लगेगा। बस आप एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा कि आपको neem oil cold press neem oil ही यूज़ करना है। आपका प्लांट भी हरा भरा और घना रहेगा पूरे साल अगर आप ये सभी टिप्स फॉलो करोगे और टाइम टू टाइम ये सभी चीज़ें अपने प्लांट पे यूज़ करते रहोगे।
सो गाइस, अभी मैं इस वीडियो को एडिट कर रहा था और एडिट करते करते रात के बारह बज गए, मेरे को पता ही नहीं लगा। तो अगर आपने वीडियो यहाँ एंड तक देखी है तो इसको लाइक और शेयर करके ज़रूर जाना। और बस इस वीडियो में बस इतना ही। अब बहुत जल्द मिलूंगा एक और नए वीडियो में। Till then take care, bye bye, नमस्कार। पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए। और एक चीज़ और, अगर आपको ऐसे वीडियो देखना पसंद है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे भी मैं प्लांट से रिगार्डिंग काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट डालता रहता हूँ और आपको अपडेट्स भी देता रहता हूँ मैं कहाँ जा रहा हूँ, तो वहाँ पे भी आप मेरे को फॉलो ज़रूर कर लेना। Bye bye.